देख सकते हैं मापर मत्टी उठाया हुआ है दिवाली का सीजन है छट का सीजन है कोई भी वेक्ति मत्टी उठा सकता है 2019 से जब वो जियोबेक का कौम हुआ है न हम इस वक्त पहुँच चुके हैं ग्राउंड लेबल का रिपोटिंग देखाने के लिए सबसे बरी बात यह है कि किसोनों का फसल अपने समय का अनुसार सभी का फसल बाग हो गया है जब फसल बाग हो गया है तो यहों के अस्थोनिय बेक्तियों का मिट्टी उठाएगा कहों से कल्यानपूर से लेकर घोरगट के बीच में जब से गंगानदी की किनारे जियो बेक्त का कम हुआ है तब से यहों के अस्थोनिय बेक्तियों का मिट्टी की समस्या बहुत बराब बन गया है जो कि लगभग चार पोच मैनों तक मिट्टी कुछ न कुछ गंगानदी से उठा आते रहता था अब लेकिन वह मिट्टी उठाने के लिए नहीं मिलता है वह मिट्टी की प्रेसर पर गिया है रिल्वेट रखके दक्षिन साड़ चौर करारी खेद में जब खेद बाग हो जाता है तो यहां का स्थोनी बेक्तियों को बहुत बढ़ा प्रेसानी हो जाता है यहां तक कि ग्रॉमिनों को नहीं प्रेसानी होता है बलके कि सोनों को भी प्रेसानी बढ़ जाता है प्रेसानी क्या बढ़ता है जब खेद बाग होता है तो फसलों से मिटी उठा लिता है जिस जगह से फसल से मिटी उठता है तो हां कि कुछ पेरपोदा खराब हो जाता है यह तो बात रहे हैं जब तक फसल भाऊ हुआ छोटा-छोटा है तो मिटी उठ गए जब बढ़ा हो जाएगा तो इससे मिटी नहीं उठेगा मिटी नहीं उठेगा तो क्या करेगा यह जो नहीं एक बने मटी नदी के बीछ से गिला मिटी उठाता है एगर उस गिला मिट्टी से संब्व नहीं होता है तो खेंडरामिं से फोकस करना चाहता है नहीं किनारा देखा ने है यह जो देखने न इस तरह के मिट्टी खुदते रहता है यहां के ग्रआमिंड लोग तो जिन किसोनों का ये पलाट है, खेत है, उनसे गुजारिश करते हैं कि अपनी खेत की सुरक्षा स्वयम करिए, देखिए ये दिवाली का सीजन है, छट का सीजन है, कोई भी वेक्ति मटी उठा सकता है, किसी को रोका छोका नहीं हो सकता है, आप कितनों भी रोका छोकी करिएगा तो उसके है, बता ये छोटा छोटा है, अगर इस तरह मिटी उठा लेगा ते किस तरह उपजा करेगा, 2019 से जब जियोब्य का कम हुआ है, तब से लगतार सिलसिला इस चौर मनी नदी के किनारे मिटी पर दवाब पर गिया है, यहांस मिटी उठता है, लगता है मेहनों में दो तीन ट किसान को लाठी उठाना परेगा, देख सकते हैं महा पर मत्य उठाया हुआ है, जो कि नदी में पानी है, इसलिए महात उठा रहा है, किसान को खेत पानी में डाल रहा है